आज की इस रेसिपी को देखने के बाद आप तरबूज के छिक्कल को कभी फेंकेंगे नहीं, इससे बनाएंगे बहुत ही शानदार रेसिपी। तरबूज का रेड वाला पार्ट निकालने के बाद में जो ग्रीन वाला पार्ट बचता है उसको हमने क्यूब्स में इस तरह से कट कर लेना है। सारे क्यूब्स एकदम से इक्वल हों। अब लेना है एक कुकर, उसमें डालेंगे एक लीटर पानी और जो ये क्यूब्स थे उसको कुकर में डाल देंगे। इसके बाद में हम इसमें लगवाएंगे दो विसल और विसल लगवाने के बाद में हम कुकर को खोल लेंगे। ये देखिए, बस हमें इनको ज़्यादा नहीं पकाना है, 80% ही इनको पकाएंगे। पानी को छान लेंगे। जो ये क्यूब्स थे ये हमारे पास में इस तरह से आ गए हैं। अब हम इनको फैला देंगे एक प्लेट में, थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। अब इसके बाद में हम तैयार करेंगे नेक्स्ट स्टेप, जिसके लिए हमें लेनी है एक कढ़ाई। उसमें हम डालेंगे लगभग आधा कप के बराबर चीनी। चीनी में डालेंगे एक कप पानी और इसको हम मेल्ट होने देंगे। पानी में जैसे ही उबाल आएगा चीनी मेल्ट होनी शुरू हो जाएगी। एक से दो मिनट के बाद चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाएगी और जैसे ही चीनी अच्छे से मेल्ट हो, पानी उबल रहा हो, तो ये जो क्यूब्स हमने पहले से उबाल कर रखे हुए हैं चाशनी में ट्रांसफ़र कर देंगे और इसको हम पकने देंगे कम से कम पाँच से सात मिनट। ये देखिए बहुत अच्छे से इसमें आ रहा है उबाल। ये बहुत अच्छे से इसके अंदर चीनी चली जाएगी, ये एकदम से ट्रांसपेरेंट जैसे नज़र आने लगेंगे। बस तभी हमें गैस के फ्लेम को कर देना है ऑफ। और एक कांच के बाउल में मैंने निकाल लिया है थोड़ी सी चाशनी को इस तरह से। जो एक्स्ट्रा चाशनी बची थी उसको भी मैंने बाकी तीन कटोरियों में निकाल लिया है। अब इसके बाद में ये जो क्यूब्स हैं इसको भी हम तीनों कटोरियों में थोड़ा-थोड़ा करके डाल देंगे। सारे क्यूब्स तीनों कटोरियों में अच्छे से आ गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा-थोड़ा फूड कलर। एक कटोरी में हम डालने वाले हैं ग्रीन फूड कलर, दूसरी कटोरी में हम डालेंगे लेमन येलो फूड कलर और तीसरी कटोरी में हम डालेंगे ऑरेंज रेड कलर। अब हम इनको करेंगे अच्छे से मिक्स। जैसे ही तीनों कटोरियों में हम कलर को अच्छे से मिक्स कर देंगे तो हम इन क्यूब्स को इस चाशनी में कम से कम दो घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे और थोड़ी-थोड़ी देर में चम्मच को चलाते हुए इसको फिर से मिक्स करते रहना है ताकि अच्छे से कलर इन क्यूब्स के ऊपर चढ़ जाए और इसका बहुत प्यारा कलर इन क्यूब्स के ऊपर आ जाए। दो से तीन बार अच्छे से मिक्स करने के बाद दो घंटे चाशनी में भिगोए रखने के बाद में ये हो चुकी हैं रेडी। अब हम इसको निकाल लेते हैं प्लेट्स में। हमने इसके पानी को छलनी में छान लेना है और जो क्यूब्स बचते हैं उसको प्लेट में निकाल लेना है। ये देखिए इस तरह से हमने ग्रीन क्यूब्स को निकाल लिया है। ऐसे ही हम येलो क्यूब्स को भी इस तरह से निकाल लेंगे, एक प्लेट पर फैला लेंगे। चाहे तो आप किसी टिश्यू में भी निकाल लेते हैं जिससे इसका पानी अच्छे से टिश्यू एब्जॉर्ब कर ले और ये जल्दी से सूख जाए। इसी तरह से रेड को भी हमने निकाल लिया है, आप देख सकते हैं। अब हम इसको सुखा लेंगे छः से सात घंटे फ़ैन के नीचे। ये देखिए सारे क्यूब्स एकदम खिले खिले, एकदम से परफेक्ट, जैसे हमें चाहिए थे रेसिपी बनाने के लिए, बिल्कुल उसी तरह से बनकर तैयार हुए हैं। आप देख सकते हैं छः से सात घंटे फ़ैन के नीचे सूखने के बाद में ये अच्छे से tutti frutti बनकर तैयार हो चुकी है। किसी भी शेक के ऊपर डालकर आप इसको खा सकते हैं और ख़ासकर बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आने वाली है। ये हेल्दी भी है, हमने घर पर बनाकर तैयार की है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए। ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। Thank you for watching.